नी तेरियाँ गल्लां गल्लां नी तेरियाँ गल्लां। जी करदा इन्हां विच खो
जैसे आप अजय जी आपने बात की है टैलेंट को लेकर, जैसे कि ये बाहर के सिंगरों को यहाँ पर बुलाते हैं, हमारे जम्मू में काफ़ी सिंगर ऐसे हैं जिनको भी एक मौका मिल सकता है, एक बड़ा प्लेटफॉर्म।
हाँ जी। देखो, अगर सरकार ही सपोर्ट नहीं करेगी लोकल टैलेंट की तो लोग क्या
अगर अगर डोगरी को सपोर्ट करते हैं ज़रूरी, फिर बाहर के बंदों को ज़रूरी बुलाना बाहर के।
मैं वही चीज़ राज जी अगर आपको गाना मेरा अच्छा लगता है, एक दो गाना उस पर और भी पड़ा हुआ है, कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर।
नमस्कार, आप देख रहे हैं सावधान जम्मू और मैं हूं Raj_sangotra अखनूर से। जम्मू कश्मीर में अगर बात की जाए टैलेंट की तो हमारे जम्मू कश्मीर में टैलेंट की कमी नहीं है। आज हम आपको जिनसे रूबरू करवा रहे हैं ajay dogra जी है। आप भली भांति अखनूर के लोग सभी उनको जानते हैं। आज उनका एक नया गाना रिलीज़ हुआ है तेरियां gallan। तो आज हम इनसे बात करेंगे और इनके गाने के बारे में पूछेंगे। सर, पहले तो सावधान जम्मू में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद राज जी आपका, और आप मेरे घर में आज आए हैं और बहुत बहुत शुक्रिया आपकी टीम का।
अ- अजय जी, अगर बात की जाए तो आपने काफ़ी गाने भी गा चुके हैं, टी टी सीरीज़ में भी गाने गा चुके हैं, आप म्यूज़िक डायरेक्टर भी हैं और लिरिक्स भी आप आपके ही हैं और आप राइटर भी हैं। तो सर, आपकी जर्नी के बारे में हम बात करेंगे। पहले आपकी जर्नी किस तरह से, अ, म्यूज़िक में आई, सॉन्ग?
राज जी मैं आपको बताऊं कि बचपन से ही शौक़ था गाने का, है ना, थोड़ा तो बचपन से ही मैं इस लाइन से जुड़ा हुआ हूँ। तो धीरे धीरे मेहनत करते है ना, जब आपको पता है जब बंदे ने एक चीज़ सोची हो कि यार मैंने यही करना है लाइफ में, तो परमात्मा भी आपका साथ देता है। तो यही सोचा था कि यार गाने करने हैं तो गाने लिखने हैं, तो और कोई काम किया नहीं है ज़िंदगी में, यही काम किया। तो दस साल हो गए हैं अभी इसी काम में। तो
नहीं, स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी? स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी?
स्टार्टिंग एक्चुअली मैं स्कूल में पढ़ता था जब, तो यूकेजी में आई थिंक था मैं, तो वहाँ से एक बार मेरी मैम ने मुझे कहा था गाना गाने के लिए, तो वहाँ पे फिर मैंने गाना गाया था। तो वहाँ से फिर अपनी जर्नी जो शुरू हुई, फिर स्कूल के जो फंक्शंस होते थे उनमें से गाते थे, हाई सेकेंडरी स्कूल में फिर वहाँ गाते थे, फिर जहाँ भी मौका मिला है आज तक गाया ही है। तो फिर थोड़ा हो जाता आपको पता है। और ज़िंदगी में बड़े सारे ऐसे इंसिडेंट होते हैं बंदे की लाइफ में जो बंदे को प्रेरित करते हैं कि वो काम करने के लिए, नहीं यार हमने अभी ये करना है, करके दिखाना है। तो बस यही है।
नहीं, अगर बात की जाए अजय जी, अ, सिंगिंग की, सिंगिंग की दुनिया में काफ़ी लोग जम्मू कश्मीर से जुड़े हैं। उनको एक बात की जाए तो उनके टैलेंट तो बहुत है, मगर उनके एक अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता। क्या कहना है इस पे आप?
राज जी, ए, प्ले, रही प्लेटफार्म की बात, प्लेटफार्म आपको पता है आजकल, आजकल का जो फैशन है, आजकल पता है क्या चीज़ है, ख़ास करके हमारे जम्मू में एक चीज़ है। देखो अभी, देखो अभी मैं बात करूंगा तो ये फिर पॉइंट बड़ी दूर चला जाएगा। जैसे जम्मू के जो लोकल लोग हैं ना वो सपोर्ट नहीं करते हैं, है ना। टैलेंट है, टैलेंट हर एक बंदे में है, बड़े अच्छे अच्छे लड़के लिखते हैं, मैं तो कुछ भी नहीं लिखता हूँ, मेरे से भी इतने इतने अच्छे अच्छे सीनियर आर्टिस्ट हैं, वो लिखते हैं लड़के, है ना, गाते हैं, सब कुछ करते हैं। लेकिन जो हमारा जम्मू टूरिज़्म है आपको पता है, वो जो रोहनप्रीत है उसको तो इन्होंने जम्मू टूरिज़्म ने अपना जवाई बना के रखा हुआ है, ठीक है। पत्नीटॉप में हो रहा है चाहे फंक्शन, चाहे मानसर में हो रहा है, चाहे जम्मू में हो रहा है, हर बार उसी को बुला लेते हैं। अगर उसको दस लाख ले के दे के ये बुलाते हैं तो इतने में मैं कह रहा हूँ, मैं ज़्यादा नहीं कहता हूँ कि जम्मू के आठ या दस आर्टिस्टों की रोटी चल चल सकती है। डोगरी जो आर्टिस्ट हैं उनकी रोटी चल सकती है। वो चीज़ है, वो उनका इन, देखो अगर सरकार ही सपोर्ट नहीं करेगी लोकल टैलेंट की तो लोग क्या करेंगे? सर है ना?
नहीं सर, जैसे आप अजय जी आपने बात की है टैलेंट को लेकर, जैसे कि ये बाहर के सिंगरों को यहाँ पर बुलाते हैं, हमारे जम्मू में काफ़ी सिंगर ऐसे हैं जिनको भी एक मौका मिल सकता है एक बड़ा प्लेटफॉर्म में जम्मू में भी।
हाँ जी।
यही आप बोल रहे हो ना, क्या कहना है?
मैं बिल्कुल, मैं राज्य में यही चीज़ कहना चाहता हूँ। अभी देखो देखो रोहित रोहनप्रीत से हमारी कोई दुश्मनी थोड़ी है, लेकिन हम ये चीज़ कह रहे हैं कि एक्चुअली अगर देखो आप करवा रहे हो जम्मू कश्मीर टूरिज़्म है ना, जम्मू टूरिज़्म कोई कार्यक्रम करवा रहा है, यार इतने इतने सिंगर हैं, ठीक है, जम्मू में कितने सिंगर हैं, ठीक है जी, कितने, ईशान डोत्रा लड़की है, ठीक है, उसके जितना वायरल कोई नहीं है हमारे जम्मू में। जितनी वो लड़की वायरल हुई है ना, चार पाँच छः मिलियन उसके गाना हुआ था, ठीक है, नित दी नाराज़गी, उसने पुल पे खड़े होके वो गाना गाया था, उसके उससे वायरल तो कोई भी नहीं। उस बेचारी को कोई मौका नहीं देता है, ठीक है, जम्मू टूरिज्म भी उसकी तरफ देखते नहीं। हालांकि जो डिप्टी हमारे सीएम रहे हैं डॉक्टर निर्मल सिंह जी, वो उसके घर जाके उसको सम्मानित करके आए हैं, ठीक है, तो उन्होंने उसके बारे में नहीं, बेचारी के बारे में सोचा, आज तक उसको एक प्रोग्राम नहीं दिया है, ठीक है। यहाँ पे चलती हैं भाई सिर्फ सिफारिशें, और भगवान जाने ये क्या इन्होंने किया हुआ है, हमें तो आज तक वो चीज़ समझ नहीं आई। जहाँ तो वो लोग ज़्यादा टैलेंटेड हैं, तो जहाँ तो फिर हमारे जम्मू के साथ ये कोई जम्मू टूरिज़्म वाले कोई दुश्मनी निकाल रहे हैं। मुझे तो यही चीज़ लग रही है, और तो कुछ है।
अगर बात की जाए ईशा अंडोत्रा जी, वो भी बहुत अच्छा गा गाते हैं, बहुत सारे उसने गाने गाए, उनकी वीडियो काफ़ी वायरल होती है, लोग उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और सपोर्ट भी करते हैं। इनका एक ही कहना है कि यार अगर सपोर्ट करनी है ना तो सब सिंगरों को इसी तरह सपोर्ट करें और उनके चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि वो आपके लिए काम कर रहे हैं, अपना नाम बनाने के लिए काम कर रहे हैं। इस तरह से Ajay Dogra जी भी इस तरह से ही काम कर रहे हैं। आप एक पहचान, जम्मू की पहचान, अखनूर की पहचान बनाते हैं। अजय जी, आपका जो नया गाना आया है, कल ही आपने उसको पोस्ट किया है यूट्यूब में, क्या कहना उसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे?
मैं राजी उस गाने के बारे में, मतलब ऐसे हमने लिखा था गाना, है ना, तो मैंने लिखा था ऐसे ही gallan gallan, तो ऐसे गाना लिख दिया, तो फिर हमने शूट कर दिया था, काफ़ी देर हो गई थी उसको शूट किए हुए। तो पहले हमने सोचा था कि ये कंपनी के साथ हमारी डील हुई थी, पहले हमने सोचा था कि हमने वहाँ से रिलीज़ करना है, पंजाब की कंपनी, आपको पता है मैक्सिमम मेरे गाने जो भी हैं वो पंजाब से आते हैं। तो देखो ए, मैं मैं कभी ये नहीं कहूँगा कि आप मेरी सपोर्ट करो, ठीक है ना, मेरी आप सपोर्ट मत करो, लेकिन एक्चुअल जो अच्छे सिंगर, जो जम्मू के जो वायरल सिंगर हैं, आप उनकी तो सपोर्ट करो यार, मेरी चाहे आप मत करो, लेकिन उन बेचारों की तो करो जो इतना, है ना, रिंकू मानसर है, है ना, वो बेचारे कितना ज़्यादा स्ट्रगल किया है, वो आज भी वही हाल पे हैं। तो वो चीज़ है जो लोग उस लायक हैं, आप उनकी सपोर्ट तो करो, चाहे किसी एक पर्टिकुलर। और हमारे जम्मू में एक ट्रेंड है कि वो क्या करते हैं, जो दो चार बंदे उन्होंने पर्टिकुलर पकड़े हुए हैं, सिर्फ उनके साथ ही उन्होंने जो कुछ करना है, बाकी कोई आए कोई जाए, इनको किसी के साथ कोई लेना देना नहीं है। तो चलो हमने क्या टारगेट करना है किसी को। और बात रही राजी गाने की, तो गाना मैंने वो लिखा था, है ना, तो उसके बाद
सर, उसके उसके बारे में थोड़ा, क्योंकि हमारे जो दर्शक देख रहे हैं वो भी आपका गाना सुनना चाहते हैं, और आप इसके बारे में थोड़ी सी दो लाइनें सुनाएंगे।
हाँ बिल्कुल। हम्म। ਗੱਲਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੀ ਤੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਗੱਲਾਂ ਨੀ तेरियां गल्लां, गल्लां नी तेरियां गल्लां। जी करदा इन्हां विच खो जावां, इन्हां दा ही हो जावां। जी करदा इन्हां विच खो जावां, इन्हां दा ही हो जावां। तू कवें जित्थे तेरे नाल वे मैं चलां, गल्लां गल्लां नी तेरियां गल्लां। ये थोड़ा गला गुला खराब
नहीं, आ, बहुत ही अच्छा जो कि इनका नया गाना आया है, कल ही रिलीज़ हुआ है। बहुत ही अच्छी इनकी आवाज़ है, माँ सरस्वती इनके कंठ में वास करती हैं। आप देखा इनका गाना सुना, आप भी इनके गाने को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। और आप ये ajay dogra जी, आप आ, ये लिंक दे रहे हैं यूट्यूब का, सर आप बता दें।
हाँ जी बिल्कुल, मेरा ajay dogra म्यूज़िक के नाम से मेरा यूट्यूब चैनल है और मैं सभी को हाथ जोड़ के यही एक विनती करना चाहूँगा कि अगर कोई बंदा अच्छा काम कर रहा है राज जी, है ना, कोई भी है, चाहे वो कोई भी है, किसी भी फील्ड में है, तो अगर आप लोग देखो लाइक शेयर कमेंट करते, किसी का कोई पैसा नहीं लगता है ना, किसी का कुछ नहीं जाता है। जहाँ तो हो ना कि आपने पैसे देने या कुछ कर, कुछ नहीं करना। एक्चुअल होता क्या है कि लोग देखते हैं उस चीज़ को, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते या कमेंट नहीं करेंगे या कुछ नहीं करेंगे। अच्छा माड़ा जो आपको लग रहा है आप अगले बंदे को इन्फॉर्म कर दो कि यार आप में ये चीज़ की कमी है, आप उस चीज़ को करो, है ना, उस चीज़ के ऊपर काम करो, तो बंदे को भी हौसला हो जाता है, यार लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं। तो लोग देखते हैं, देख के लोग छोड़ देते हैं, कोई मतलब इतनी सपोर्ट करते नहीं हैं। तो वो चक्कर है, जो भी जम्मू कश्मीर में जो भी अच्छा काम कर रहे हैं आप सभी की सपोर्ट करो। और ajay dogra यूट्यूब चैनल है, तो अगर आपको गाना मेरा अच्छा लगता है, एक दो गाना उस पर और भी पड़ा हुआ है, कंटेंट अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
सर बाकी वाले अगर बात की जाए तो आपके आने वाले कहाँ का कौन कौन से गाने आ रहे हैं अगले?
राजी गाने इस साल तो राजी बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, मैं क्या बताऊँ आपको, इस साल बहुत सारे मैटर हैं। और अभी जो मेरा आने वाला गाना है वो मैं जल्दी ही आपको मैं उसका पोस्टर शेयर कर दूँगा, बहुत ही जल्दी, मैं थोड़े दिनों में ही। तो बड़ी जल्दी हम उस गाने को लेके आ रहे हैं और अच्छा गाना, बहुत अच्छा, वो भी अच्छे लेवल का गाना है वो।
अ, अजय जी अगर बात की जाए तो टैलेंट की, मैं बार बार वही बात करता हूँ, टैलेंट की बात की जाए तो हमारे जम्मू कश्मीर में टैलेंट की कमी नहीं है। तो जो सिंगिंग की लाइन पे आना चाहते हैं उनको क्या मैसेज रहेगा सर?
मैं राजी मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि मैं म्यूज़िक भी करता हूँ, तो स्टूडियो भी है, अभी हम स्टूडियो में बैठे हुए हैं।
तो मैं स्टूडियो भी है और जो कोई भी अगर आना चाहता है ना, इस फील्ड में आना चाहता है, तो कांटेक्ट कर सकता है मेरे साथ। तो कोई इतने, इतना ज़्यादा हम, क्योंकि हमें पता है कि जम्मू कश्मीर के बच्चों का कितना बेचारों का बजट है है ना, सीधी सी बात है। जो अब आप चंडीगढ़ चले जाओगे, जहाँ पंजाब वाली साइड चले जाओगे, अस्सी हज़ार, लाख रुपया, डेढ़ दो लाख रुपया म्यूज़िक खाली ऑडियो ऑडियो का लेते हैं वो, ठीक है ना। तो हमारे जम्मू में कोई पाँच हज़ार में भी कर रहे हैं, कोई दस हज़ार में भी कर रहे हैं, पंद्रह में कर रहे हैं, बीस में भी कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इससे ज़्यादा कि अगर किसी ने खर्च करना हो, वो सोचते हैं हम पंजाब जाते हैं, फिर पंजाब से लटो लटू के वो आ जाते हैं, है ना, पैसे पूसे ख़राब करके वो अपने वो आ जाते हैं, वो चीज़ वो क्वालिटी मिलती नहीं है। तो वो चीज़ है, हमने स्टूडियो खोला हुआ है, मेरी तरफ से खुला ऑफ़र है, जो भी कोई अच्छा गाने वाला है, जो भी कोई अच्छा काम गाता है, अच्छा लिखता है, तो मैं हम उसके गाने रिकॉर्ड करेंगे। मैंने अपना लेवल अभी शुरू किया है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट करेंगे, कोई टेंशन नहीं है। कोई भी हमारे साथ जो जुड़ना चाहता है, जो अच्छा जो अच्छा करने वाला है और जिसको मतलब कि सपोर्ट नहीं है, तो उसको हम पूरी सपोर्ट करेंगे, कोई वैसी वो कोई सीन नहीं है।
अजय जी, पहले हम बात की जाए तो आपने टी सीरीज़ में भी काम किया, आपको बहुत प्राउड फील होता होगा सर, क्या कहना उसके बारे में?
हाँ जी भैया, प्राउड तो फील होता है, टी सीरीज़ के साथ किया है, मालवा रिकॉर्ड के साथ किया है, अभी वाइट हिल के साथ भी मैंने किया था गाना, पीछे मैंने लिखे हुए दो गाने आए थे वहाँ पे। तो अभी जो अभी मैं आपको सही चीज़ बताऊँ, मैंने अपना चैनल ऐसे ही मतलब कि शुरू कर दिया। मैंने कहा चलो यार अपने चैनल पे भी राज़ी होना चाहिए, है ना, कुछ अपना चैनल भी साथ साथ में चलना चाहिए, ग्रो करना चाहिए। तो अभी मैं पाँच छः गाने मैंने बना के रखे हुए हैं, जिस कंपनी से अच्छी डील मिल जाएगी उसके साथ हम वो भी फाइनल कर लेंगे, चाहे वो कंपनी कोई भी होगी। तो प्राउड तो फील होता है राज़ी, जब आपको इतने इतने बड़े बड़े लेवल, इंडिया का नंबर वन लेवल आपको पता है, जब वो आपको लॉन्च करेगा तो फिर प्राउड तो होगा। हम तो वहीं से लॉन्च हुए हैं ना, उसके बाद ही अपनी जर्नी जो है वो शुरू हुई है। हाँ जी।
काफ़ी सारे जो जम्मू के टैलेंट लोग हैं जो कि बहुत ज़्यादा उनके अंदर टैलेंट है, उनके एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए, जो कि बाहरों बाहर से आए सिंगरों को मौका देते हैं, हमारे जम्मू के भी सिंगरों को मौका देने चाहिए। तो ये हमारे साथ ajay dogra थे। सर, आप लास्ट में क्या मैसेज रहेगा आपका?
मैं मैसेज राज जी, मैं फिर से मैं वही चीज़ कहना चाहूँगा, मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है जम्मू टूरिज़्म से, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि हमारे जम्मू कश्मीर से कुछ अच्छे नाम निकलें, कुछ अच्छे singer या लेखक या कुछ भी है ना, जो भी कोई टैलेंटेड है वो निकलें, तो प्लीज़ आप इनकी सपोर्ट कीजिए। अगर आप इनकी सपोर्ट नहीं करेंगे तो ये बेचारे नहीं चल पाएंगे, क्योंकि हमारे जम्मू में तो कोई ऐसे कोई इवेंट वगैरह या कुछ ऐसा भी कुछ होता नहीं है, ठीक है। ऊपर से सरकारी पैसे पे काम होता है, ठीक है। सरकारी पैसा जिस पे कि जम्मू के लोगों का हक है, वो भी बाहर के लोग आके वो भी ले जाते हैं, जो सीधी सी बात है, ठीक है। वो सरकारी पैसा है, वो उस पर देखो, आपने अपना पर्सनल इवेंट करवा रहे हो, ठीक है, आप चाहे किसी को भी बुलाओ, हमें कोई दिक्कत नहीं है। आपका अपना, अगर आपका अपना पर्सनल पैसा लग रहा है ना, आप किसी भी singer को बुलाओ, हमें कोई दिक्कत नहीं है। आप सरकार के पैसे पे, हमारे जम्मू कश्मीर की जनता के पैसे पे आप बाहर के बंदों पे लुटा रहे हो, तो फिर तो दुख होगा भाई, सीधी सी बात है, ठीक है ना। अगर जम्मू कश्मीर के जनता का पैसा आप लुटा रहे हो तो फिर वो जम्मू कश्मीर के जो आर्टिस्ट हैं उनके ऊपर लुटाओ, बाहर के लोगों के ऊपर। ये तो भाई गलत चीज़ है। मैं तो यही हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूँ जो भी हमारे जम्मू कश्मीर के आर्टिस्ट हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को आप सपोर्ट करें और जम्मू कश्मीर टूरिज़्म को भी ये चीज़ देखनी होगी कि हमने किन किन आर्टिस्टों को, जम्मू कश्मीर के जो आर्टिस्ट हैं उनको आप शॉर्ट लिस्ट कीजिए और उन बेचारों को मौका दीजिए, चाहे हम उनको पाँच हज़ार दीजिए, दस हज़ार की। मैं नहीं कहता राजी मुझे मौका दो, मेरा भगवान की कृपा से रोजी रोटी चल रही है, मुझे कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। लेकिन जो बेचारे अच्छा काम कर रहे हैं आप उनको मौका दीजिए। अगर आप दस दस हज़ार भी एक आर्टिस्ट को देते, एक तो उनका मनोबल बढ़ता है, ठीक है, आगे उनका काम करने का दिल करेगा, जो सीधी सी बात है, ठीक है।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे झिड़ी मेला हो रहा है, वहाँ पे singer बुला रहे हो, कहीं भी जो आप, जो भी आपके इवेंट जम्मू टू कश्मीर टूरिज्म के हो रहे हैं, आप वहाँ पे बुलाओ। अगर साल के छः भी होते हैं, दस दस हज़ार, साठ सत्तर हज़ार रुपया जब एक singer को मिलेगा, वो बेचारा दिल लगा के काम करेगा, मेहनत करेगा, ठीक है। इन्होंने करना को ना कुछ है नहीं, दस दस बीस बीस लाख रुपया उनके ऊपर उड़ा देना है, तो बाद में जम्मू कश्मीर डोगरी नहीं चल रही, डोगरा कोई गाना नहीं गा रहा। मैं कह रहा हूँ कोई जो डोगरे की बात करते हैं ना, कोई अपना फ़ोन निकाल के मुझे दिखा दे कि उसके फ़ोन में कितने डोगरी गाने हैं, एक भी नहीं निकलेगा किसी के फ़ोन से, ठीक है। ये सिर्फ बातें हैं, डोगरे ये नहीं कर रहे, डोगरी गाने नहीं आ रहे, डोगरी वो नहीं आ रहे, डोगरी वो नहीं आ रहे। आप कर कहाँ पे रहे हो डोगरी लोगों को सपोर्ट कहाँ पे कर रहे हो? आपने कब किया डोगरी लोगों को सपोर्ट? किस आर्टिस्ट को आपने सपोर्ट किया डोगरी आर्टिस्ट को?
अगर अगर डोगरी को सपोर्ट करते हैं ज़रूरी, फिर बाहर के बंदों को ज़रूरी बुलाना, वहाँ के बाहर के singer को इसलिए बुलाना।
मैं वही चीज़ राज जी आपको कह रहा हूँ, अगर आप करवा रहे हो ना, आप अपना प्राइवेट इवेंट करवा रहे हो, आप चाहे जस्टिन बीबर को बुला लो, हमें कोई तंगी थोड़ी है। आप अपने, आप सरकार के पैसे के ऊपर यार, आप सरकार का पैसा वो कर रहे हो, वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। जम्मू कश्मीर की जनता का पैसा आप वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। वो बागे बाहू में दस दस रुपए की आप पर्ची काट के, बीस बीस रुपए की पर्ची काट के जम्मू कश्मीर के लोग जाते हैं ना वहाँ पे, ठीक है। उन पैसों को आप इकट्ठा करके एक इवेंट करवाते हो, फिर आप रोहनप्रीत बुला लेते हो, ठीक है। आप दिल्ली से रोहनप्रीत को बुला लेते हो, दस लाख रुपए इकट्ठा करके उस, उसको दे देते हो, तो पैसा किसका हुआ? जम्मू कश्मीर की जनता का हुआ ना। आप जम्मू कश्मीर के जो लोकल आर्टिस्ट हैं, आप उनको सपोर्ट कीजिए, उनको पैसे दीजिए, वो भी बेचारे कमाएं और वो भी गर्व के साथ जय माँ डोगरी जय डुग्गर, वो भी ये चीज़ कहेंगे, क्यों नहीं कहेंगे? इस चीज़ से लोगों का मनोबल थोड़ा डाउन हो रहा है। यही चीज़ है, मेरी हाथ जोड़ के विनती है जितने भी मेरे दर्शक देख रहे हैं कि आप भी प्लीज़ जम्मू कश्मीर टूरिज़्म के साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, और उनको मैं यही कहना चाहता हूँ और जनता को भी यही कहना चाहता हूँ कि प्लीज़ आप जम्मू कश्मीर के जो लोकल आर्टिस्ट हैं उनको सपोर्ट कीजिए और उनका आत्मविश्वास बढ़े ताकि वो आगे काम करें। और हाँ, अपना प्राइवेट इवेंट मैं फिर से यही कह रहा हूँ, प्राइवेट इवेंट में आप जिसको मर्जी बुलाइए, अगर जम्मू कश्मीर सरकार के, जम्मू कश्मीर टूरिज़्म के इवेंट हैं तो उसमें प्लीज़ आप जम्मू कश्मीर के जो लोकल आर्टिस्ट हैं आप उनको मौका दीजिए। Thank you.
मैं टूरिज्म विभाग को एक ही मैसेज देना चाहता हूँ, हमारे जम्मू में बहुत सारे singer यह बहुत अच्छा लगता है, फील होता है कि उनको भी एक मौका मिलना चाहिए। Ajay dogra ने बिल्कुल बात सही कही, क्योंकि हमारे जम्मू वाले खुद नहीं हमारे को सपोर्ट करेंगे तो फिर क्या फ़ायदा है। आप ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और ajay dogra को प्यार दें। इसी तरह हम फिर मिलेंगे नई खबर के साथ। मेरा Raj_sangotra, कैमरा विनोद के साथ, अखनूर से सावधान जम्मू। नमस्कार।